मार्क शीट बनाने के लिए हम लोग शीट पर सबसे पहले सेल पर कोई भी एक डवी नाम स्कून कर टाइप कर लेते हैं लाइक ABC स्कूल, करीमबाद, कराची और डिफरेंट सैल के ओपर डिफरेंट कैप्शन्स या हेडिंग्स टाइप कर लेते हैं लाइक मुझे एक मार्क शीट बनानी है जिसके लिए सीरियल नंबर, नेम, इंग्लिश, मैथ, साइन्स, टोटल, परसंटेज और ग्रेट की कुछ हैडिंग्स होनी चाहिए सीरियल नंबर प्रिंट करने का तरीका मैं आपको पहले बता चुका हूँ आप बन लिकर माउस को डाट के ओपर रखें जब वो प्लस बन जाएगा तब क्लिक प्रेस करते वे नीच आएंगे ये माउट शीट के सीरियल नंबर जो है वो जनरेट हो गए देन उसके बाद आप डमी नाम अपनी मर्जी से कोई भी टाइप कर दें देन सीरियल नंबर में से सोरी रैंडम नंबर से इंग्लिश माथ साइन्स कोई भी अपनी मर्जी से आप टाइप करने टोटल निकालने के लिए इसमें सबसे आसान तरीका यह है कि आप पहले तीन नंबर्स को रैंज में ले जहां आपको टोटल का आंसर चाहिए वहां तक की रैंज बना ले और हमारे पास यहां एक टूल है आटो सम जस्ट उस पर क्लिक करें आपके पास टोटल आंसर जाएगा क्योंकि अगर मेरे पास यह 10 रिकॉर्ड्स हैं तो इनका टोटल करना को बिग दील नहीं है लेकिन अगर एक बहुत बड़ी मांग शीट है तो उस पे टोटल निकालने के लिए मुझे इस तरह से अगर मैं करूँगा तो काफी टाइम मेरा उसमें यूज हो जाए दूसरी ठीक ही यह है कि आप सिर्फ पहले इस रेट काटर का टोटल निकाले और उसपर डबल क्लिक कर देники करें आपके पस तमाम इस रेंस्ट का टूटल आ जाएगा उसके पास discipline के total number पे click करते हैं मेरे पास आ रहा है F5 F5 इसलिए आ रहा है क्योंकि F column और 5 number की raw पर मैं मौझूद हूँ और इसने उस particular cell को range में लिया हुआ है तो इसलिए मुझे वो बताता है F5 हम क्याते हैं चीके divided by total number अब अली ने English में 85 number लिये 100 में से Maths में 74 number लिये 100 में से Science में 74 number लिये 100 में से तो actual में में मेरे पास 3 subject हैं और हर subject को 100, 100, 100 में से number दिये तो total subject number हो गए 300 तो मैंने यहाँ पर दिया divided by 300 multiply by 100 overall percentage हमेशा हम लोग 100 में से निकालते हैं तो मैंने multiply by 100 दिया enter किया first student की percentage मेरे पास आ गई और बिल्कुल पहले की तरह हम इसको drag करते हैं, तमाम student की percentage मेरे पास आ गई लेन उसके बाद important formula है grade का, अब grade के formula को use करने से पहले 5 logical चीज़ों को समझ ले grade के formula में sign use होती है number one greater than, इस sign को कहते है greater than, इसके बराब एक और sign use होती है, जिसको कहते है less than अगर मैं कहता हूँ कि बच्चे की value बड़ी है 80 से तो computer जो है वो 80 से बड़ी value को चेक करेगा 80 को नहीं चेक करेगा, यानि 81, 82, 83 को चेक करेगा, क्योंकि हमने कहा कि अगर percentage बड़ी है इसका मतलब है कि वो 80 को नहीं चेक कर रहा 80 से छोटी value को चेक कर रहा 79, 78, 76 को हम कहते है कि अगर value बड़ी है बराबर है 80 के, तो इसका मतलब है कि वो 80 को भी चेक करेग और 80 से बड़ी value को भी चेक करेग क्योंकि हमने greater than equals to कर दिया अगर हम कहते हैं कि percentage छोटी है equals to 80 percentage 80 को भी check करेगा और 80 से छोटी values को भी check करेगा जबकि पांच फी condition ने percentage बराबर है 80 के तो exactly 80 अगर percentage आ रही है तो उसी को वो check करेगा otherwise अबाम value को वो ignore करेगा तो यह पांच different conditions होती हैं जो हम लोग आम तौर पे grade के इस formula में इस वग यूज़ करने जा रहे होते हैं पहला formula grade का पहले statement के लिए हम इस्तमाल करते हैं equals to if, if का मतलब है अगर bracket open, इस cell की value, पहले बच्चे की percentage पे click किया cell address आ रहा जी 5 हमने का अगर इस cell की value बड़ी है, बराबर है 80K तो कॉमा उस बच्चे को A प्लस grade दे एक्सल और programming language के अंदर हमेशा ख्याल रटना के वो value जो आपको screen पर as it is print करवानी होगी, उस value को आप inverted कॉमा के अंदर देते हमने का अगर g5 की value बड़ी है, बराबर है 80K तो कॉमा उस बच्चे को A प्लस grade दे और अगर ऐसा ना हो तो क्या करें, फिर हमें दूसरी condition लगानी होगी और दुबारा if को खोल कर, दुबारा उस पे एक नया formula add करना होगा, actually formula का syntax यही होगा, formula की conditions चेंज होती रहेंगी, मैं आपको करके बता देता हूँ, दूसरा formula लगाने के लिए हमने कॉमा लगाया, और लिखते हैं if, जब if के अंदर मजीद if खुलते हैं तो उसको कहते है nested loop, bracket open, अगर इस cell की value बड़ी है, बराबर है 70K, तो उस बच्चे को A grade दे दे, तीसरी condition, if अगर इस cell की value बड़ी है, बराबर है 60K, तो उसको B grade दे, then fourth condition, अगर इस cell की value बड़ी है, बराबर है 50K, तो उसको C grade दे, if अगर इस cell की value बड़ी है, बराबर है 40K, तो उसको D grade दे, finally हम कहते हैं कि अगर cell की value छोटी है, बराबर है 39K, तो उसको fail कर दे, अब जितने bracket open हुए हैं, उतने bracket हमें close कर दे होंगे, एक्सल में usually यह होता है, कि जब आप एक दफा bracket open करते हैं, तो उसे close करने की need नहीं होती है, लेकिन जब आप एक से ज्यादा bracket open करेंगे, तो उनको close भी करना पड़ेगा, तो यहाँ पर मेरे 6 brackets open हुए हैं, तो मैं उन 6 bracket को close कर रहा हूं, 1, 2, 3, 4, 5, 6, और हर bracket का अपना एक color है, तो हमें उसे अंदाज़ा भी हो जाता है, कि वो bracket properly close हो रहे हैं, फाइनली मैंने enter किया, पहले बच्चे का grade मेरे पास आगया, और इसको सामने लगते वे मैं drag करता हूं, तमाम students का grade मेरे पास आ जाता है, अब Excel में इतने फार्मूले लगाने की क्या जबरत थी, या इतना लंबा चोड़ा काम करने की जबरत किया थी, ये काम हम शौर्ट तरीके से भी कर लेते तो हमारा answer जो हो जनरेट हो जाता है, या हम manual ही काइप कर लेते हैं, हाथ से लिख लेते हैं, एक्चेल में सबसे important चीज़ उसक दो को लगाने से, मिसाल के तोर पर अली का जो total आ रहा है, वो 233, percentage 76, और grade A प्लस, A grade आ रहा है, sorry, अगर मैं इसके subject number को कम करता हूँ, आप देखें, इसके total percentage of grade की ओपर changing आ रही है, ये देखें, दूसरे number को change करता हूँ, आप देखें, इसके result change हो रहा है, तो computer जो है, वो दिये वे फार्मूले के दर्मियानी movement कर रहा है, और answer automatically total percentage of grade का generate कर रहा है, अगर मैं इसके numbers को increase करता हूँ, आप देखें, इसका total percentage increase हुआ, इसका grade जो है, वो increase हुआ, इसका percentage increase हो रहा है, everything working में है, क्योंकि हमने फार्मूलों में तमाम चीज़ों को जो है, वो order position दिने रख mark sheet का, इस वक्त मेरा जो आखरी column है, वो H है, तो हम लोग mark sheet को H column से range बनाना चुन करते है, A से और H तक की range बनाते है, यह पहले text के साथ आप behave करेंगे, यहाँ पर एक tool है हमारे पास merge and center, just this tool पर click करते है, हमारा text centralized हो गया mark sheet का, then second heading को चूज किया, करीमबद कराची, और इस इसके बाद, बोल इटाले को सारे tools में आपको बता चुका हूँ, आप formatting के हवाले से उनको use कर सकते है, इसके बाद, मैं text की border बना लेता हूँ, और ताकि मेरा text driver थोड़ा सा formatting के हवाले से हुपसूरत बज़रा है, यह हमारी complete mark sheet है, जिस पर हमने total percentage of grade के formula को use किया है,